हेलो दोस्तों, bihar amin से जुड़ा एक अपडेट आया है। अपडेट को आप लोग पूरा अवश्य देखिएगा, नहीं तो आपका सिलेक्शन होने के बाद भी आगे चलकर दिक्कत हो सकती है। तो चलिए जानते हैं क्या है अपडेट। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं कि ये पेपर कटिंग आज का है, जिसके माध्यम से कहा जा रहा है कि कंप्यूटर से दोस्ती न कर पाए अमीनों की होगी छटनी। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में संविदा पर बहाल अमीनों की बड़े पैमाने पर छंटनी होगी। फिलहाल इनके कामकाज का मूल्यांकन हो रहा है। इन्हें सर्वे की जिम्मेदारी दी गई है। महीने भर का प्रशिक्षण भी दिया गया। इनमें से ढेर सारे अमीन कंप्यूटर ऑन ऑफ भी नहीं कर पा रहे हैं। विभाग के अपर मुख्य सचिव विवेक कुमार सिंह ने अधिकारियों को कहा कि कंप्यूटर से दोस्ती न कर पाए अमीनों की पहचान कर नौकरी से हटा दे। इनकी सेवा शर्तों में इसका जिक्र है। काम में कोताही पकड़ में आने पर इन्हें किसी भी समय हटाया जा सकता है। विभाग में संविदा पर पाँच हजार से अधिक अमीन हैं। ये अमानत के अलावा जूनियर इंजीनियर और आईटीआई से प्रमाण पत्र धारक हैं। मालूम हो कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने चार नोडल अधिकारियों को हाल ही में सर्वे वाले 20 में से पाँच जिलों में जमीनी मुआयना के लिए भेजा था। इन अधिकारियों को यह देखना था कि सर्वे में शिथिलता की वजह क्या है। एक वजह यह भी है सामने आई है कि अमीन कंप्यूटर की बुनियादी जानकारी भी नहीं रखते हैं। इनकी लेट लतीफ़ी भी सर्वे अभियान को प्रभावित कर रही है। नोडल अधिकारियों की टीम ने सर्वे से जुड़े दूसरे सुस्त कर्मियों कर्मियों की भी पहचान की है। इनमें सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी से लेकर कानूनगो तक है। कार्रवाई में क्या है कठिनाई? काम करने में कमजोर रहने के बावजूद राजस्व विभाग संविदा पर बहाल लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने में फूंक फूंक कर कदम उठा रहा है, क्योंकि संविदा पर बहाल विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी, कानूनगो और अमीन बड़ी संख्या में मर्जी से ही नौकरी छोड़ने जा रहे हैं। बिहार लोक सेवा आयोग ने इंजीनियरों की बहाली के लिए पैनल तैयार किया है। इनमें पचहत्तर से अधिक सहायक बंदोबस्त अधिकारी और कानूनगो का चयन हो चुका है। इसी तरह बिहार तकनीकी सेवा आयोग की ओर से निकली वैकेंसी में संविदा पर बहाल जूनियर इंजीनियरों ने आवेदन किया है। कामयाबी मिलते हैं तो आयोग की परीक्षा में चयनित अमीन अपने आप नौकरी छोड़ देंगे। तो संविदा पर जो पाँच हजार अमीन है, इनमें से कई अमीन तो ऐसे हैं कि जो कंप्यूटर को ऑन ऑफ भी नहीं कर पाते हैं, लेकिन इन अमीनों की छंटनी नहीं की जा सकती है। इन अमीनों में से कुछ अमीन खुद ही नौकरी छोड़ने जा रहे हैं, क्योंकि इनका सिलेक्शन दूसरे जगह हो चुका है।
अगर ये अमीन नौकरी छोड़ते हैं तो बिहार में अमीनों की कमी हो जाएगी। इससे एक बात तो कंफर्म है कि बिहार में जो सत्रह सौ सड़सठ पदों पर अमीन की बहाली निकली है, ये जल्द से जल्द कंप्लीट कराई जाएगी। साथ ही आप लोग यहाँ देख सकते हैं, यहाँ साफ लिखा है कि नोडल अधिकारियों की टीम ने किया पाँच जिलों का मुआयना। मुश्किल यह भी है कि नए अमीन लाएंगे कहाँ से। तो यहाँ साफ साफ लिखा है कि बिहार में अमीनों की कमी है, इसलिए आपके बिहार में जो सत्रह सौ सड़सठ पदों पर अमीनों की भर्ती निकली है, ये जल्द ही कंप्लीट कराई जा सकती है। साथ ही आप लोग कंप्यूटर की जानकारी अवश्य रखिएगा, अगर जानकारी नहीं है तो आपको आगे चलकर दिक्कत हो सकती है, इसलिए आप लोग कंप्यूटर की जानकारी अवश्य रखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते हैं। चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।